हेलो आगे हो मैं एक और कस्टम रोम का रिवियू लेके इस बार Note 8 के लिए Redmi Note 8 के लिए पिछले वीडियो में अगर आप चाहिए तो देख सकते जाकर कईज यह MSM Extended 7.0 जिसमें आपको March 2020 का Security Patch मिल जाता है कैसे रोम बहुत ही ज्यादा कस्टमाइजीबल है Android 10 की रोम है यह और इसमें आपको हट से ज्यादा कस्टमाइजिशन मिल जाता है इसमें हर एक पार्ट आप कंट्रोल कर सकते हो कस्टमाइज कर सकते हो इस रोम का तो कैस हम शुरू करते है क्विक सेटिंग से तो क्विक सेटिंग में आपको यह डेटा आइकन और डेटा स्विच वाले आइकन मिल जाता है स्क्रीन रिकॉर्डडर मिल जाता है गाईज ऑल्वेशन डिट बात करें तो यहाँ पर आपको तो यहां पर वोल्टी जो है . काम करे ver maior रूम यह मैं आपको यई-ecan कार्या निगा का इसमें gayinder । क्ट्रिय की बात करें तो अगर आप में लेकर के सक्के кусट्रिस्टा उन एंड़ेखम होस्ne करें था दिस्क्रिप्शन में डीटेल में लिख एक है तो हम चलते हैं डिस्प्ले में यहां से यहां पर इसकी में शुरू होती है डिस्प्लेस्टेंग में आपको सारे नॉर्मल फीचर्ड वरकिंग मिल जाते हैं पर जो खास बात है आपर मिल जाता है तो गईस और यहां पर आप डिस्प्ले का डाउट का option देख सकते हो जो आप यूज कर सकते हो गईस यहां पर आपको game driver preferences का option मिल जाता है और यहां पर आपको other font display और गया option मिलते हैं कैसे यहां पर आप दिख सकते हो कि यह थीम रूम में क्या option आपको देखने हो मिलता है काफी सारे डार्क और लाइट थीम के option आपको available हैं यहां से आप accent color भी change कर सकते हो guys अपने मन का कोई भी accent color आप choose कर सकते हो जैसे कि मैंने red किया है तो guys आप देख सकते हैं कि gradient यहां पर available है आप चाहों तो gradient enable कर सकते हो या फिर दोनों color को same set करोगे तो आप same color apply कर सकते हो फिलाल मैंने यहां पर pink और blue का mixer बना रखा है red और blue का sorry तो guys बहुत शांदार लगता है gradient color जो है वह पूरी theme पर apply हो जाता है पूरा accent color जो है buttons और sliders वगएर सब पर gradient enable हो जाता है इस icon shape हम यहां से change कर सकते है square, squarsal, teardrop वगएरा तो यहां पर मैंने cylindrical किया है यहां पर आप देख सकते है कि icon change हो गया है और status bar icon यहां पर भी same option आपको देखना को मिल जाता है guys, यहां से अब हम चलते है back और जो इसकी main highlight है extensions यहां पर आपको बहुत जादा customization मिल जाता है इस पहला option आपको buttons के अंदर मिल जाता है volume rocker का जिसमें आप music control कर सकते हो volume rocker से, volume rocker से अपने device को wake कर सकते हो और आपका volume panel है उसकी position भी आप change कर सकते हो आप देख सकते हैं कि gradient accent जो है वो इस पर भी apply हो जगाई इसके slider पर तो मैं आपको right side पर करके दिखा जिता हूं यह देखीए guys shift हो गया right पर और guys यह जो सारे options है आप यहां से enable कर सकते हो सारी sounds है पूरी device के और guys फिर से सलते हैं buttons में और guys इतना ही था फिलाल buttons में बात करते हैं decor room के तो guys ambient display आप यहां से भी always on पर set कर सकते हो या फिर double tap to check phone पर enable कर सकते हो या फिर new notification पर कर सकते हो और lift sensor guys यहां पर working आपको मिल जाता है इस animations की बात करें तो यहां से आप पूरे system की animations change कर सकते हो या फ इसकी जो speed fast है और mode है anticipate overshoot तो आप भी इसे side कर सकते हो guys बहुत चांदार लगता है guys बात कर लेते हैं battery style की तो फिलाल आप देख सकते हैं battery का icon जो है वो behind notch जा रहा है तो उसको we fix करेंगे थोड़ी देर से आप यहां पर mode select कर सकते हो circle, dotted circle, battery bar या फिर portrait icons बहुत सारी battery style available है guys औ और आप text भी enable कर सकते हो inside या फिर outside icon ठीक है, battery bar भी आप यहां से enable कर सकते है, clock की बात करें, clock को भी आप यहां पर customize कर सकते है, उसकी position right मैं आप करके दिखा देता हूं, यह दिखी guys right से लीगी, वापस मैं से left करता हूं, और guys यहां से आप क्या कर सकते है, date भी enable कर सकते है, इसी date या फिर जितना बड़ी clock है उतनी बड़ी date, अपर case पर इसे state कर देते है guys, और guys यहां से जो हम format change कर सकते है, और guys font भी, font का जो color है guys, यह पूरा change कर सकते है, मैं करके दिखाता हूं, यह देखी guys, color plus date, sorry, clock plus date डोनों का color red हो गया, और यहां से हम font change कर सकते है guys, ठीक है, तो guys, पूरी बहुत श्यांदर का customization है clock का status bar पर, और guys, यह देखीए, label वगएरा, और status bar, जो logo है, वो भी set कर सकते हैं, और battery bar यहां से हम set कर सकते हैं, guys, बात करें हम gestures की, तो AOSP gesture में जलते हैं, यहां पर jump to camera का option मिल जाता है, double tap to power button, ठीक है, और guys, जहां से हम two button या फिर gesture navigation इनेबल कर सकते हैं, तो यहां पर मैं इनेबल करके दिखा देता हूं, ठीक है, तो यह देखी, guys, Android 10 का जो gesture navigation है, वो यहां पर बहुत smooth काम कर रहा है, तो अब मैं इसी को use करता हूं, तो guys, यहां से हम back चलते हैं, और यहां पर आप देख सकते है, swipe to screenshot option आप इनेबल कर सकते ह बाला, और guys, अब बात कर लेते हैं, हम lock screen की, तो यहां पर भी बहुत सार customization आपको देखने को मिल जाएगा, तो हम चलते हैं, पहले lock screen UI में, और clock style में, तो फिलाल मैं आपको lock screen दिखा देता हूं, guys, ठीक है, तो लॉक करता हूं, तो मैं यह lock कर देता हूं, okay guys, ठीक है, double tap to wake, यह देखी, ambient display यहां पर आगया, फिलाल हम lock screen पर आगया, ठीक है, तो normal clock अभी आपने देखी, अब यहां पर मैं set कर देता हूं, android q style, ठीक है, तो मैं इसको lock करता हूं, यह देखी, analog clock हो गई, android q वाली, अब इसको भी हम change करते ह हैं, तो guys, यह देखी है, तो यह देखी है, अब हमाई text clock जो enable हो गई है, यहां से हम जो font वागारे change कर सकते हैं, तो मैं करके देखता हूं, तो okay guys, फिलाल तो इसका font change नहीं हो, तो मैं दूसरा यहां से नीचे से करना पड़ेगा, इसका font ठीक है, तो हम इसका font change करते हैं, तो guys, अब आप दिख सकते हैं, यहां से font change हो गए, text clock का, तो आप font change कर सकते हो, accent color change कर सकते हो, center में रख सकते हो clock को, और guys, जो सवाड़ा कुछ जो lock screen पर है, आप control कर सकते हो, जैसे की guys, यहां पर मैं बात करूँ आपकी, जो owner information होती है, उसकी, और guys, जो date वगरा होती है, उ और charging information enable कर सकते हैं, हम lock screen पर, और guys, जो charging animation है guys, वो भी हम change कर सकते हैं, फिलाल मैं आपको दिखा नहीं सकता हूँ, पर बहुत सारे charging animation style available हैं, कि आप मेरी Realme 3 Pro वाली वीडियो देखिए, उसमें मैंने charging animation भी दिखाया था, अगर आप देखने चाते हो, तो बहुत सारे animations available है, के लिए, fingerprint direct unlock option आपको मिल जाता है, ठीक है, reboot की बात, और guys, अब हम बात कर लेते हैं, notifications की, ठीक है, तो heads up notification का आप enable या फिर disable कर सकते हो, अगर आपको पसंद नहीं तो disable कर दो, notification ticker enable कर सकते हैं, और guys, पर app notification side कर सकते हैं, और guys, edge lighting का support आपको मिल जाता, ये भी एक बहुत स्य तो ये देखिए, कितनी शांदार लगती edge lighting, आपके पास जबी कोई new notification आईगी, तो आपका display ऐसा ही light up हो जाएगा, और यहां से accent color, इसका जो edge lighting का color है, वो भी change कर सकते हैं, तो यहां से मैंने red कर दिया, accent color से match होता हुआ, तो आप इसे double tap to wake करते हैं, तो ये देखिए कितन ये शांदार लगती edge lighting, मेरा favorite feature है, इसको हर room में include होना चाहिए, तो अब बात करें, और options की तो यहां से आप ambient display की brightness है, वो भी set कर सकते हो, guys, power menu में चलते हैं, तो power menu में हम advanced reboot, advanced start का option, जो enable कर सकते हैं, और भी काफी सारे screenshot वगरा है, airplane mode है, सब आप enable कर सकते हो, power menu में, guys, एक एक चीज़ आपको बताने चाहता हूं कि, जब हम यह setting कर रहे होते हैं, UI की, तो क्या होता है कि, हमारे जो touch है left or right side का, जब भी आप gaming वगरा करोगे, तो left or right side का touch करना, काम करना, बन कर देगा, उसके लिए आपको reboot कर लेना एक बार, उसके बाद अच्छे से काम करेगा, ठ इसके जो quick setting icon से background change कर सकते हैं, ठीक है, और guys, यहाँ पर status bar icon enable disable कर सकते हैं, आप जो चाहते हो रखो, जो नहीं चाहते हो, उसे disable कर दो, guys, network traffic indicator enable कर सकते हैं, old style mobile icons enable कर सकते हैं, notification count enable कर सकते हैं, 4G icon हम LTE से switch कर सकते हैं, and volte icon को मैं disable कर दूँँआ, ठीक है, और guys, extra, अब यहाँ और हम देखते हैं, system settings के बात करते हैं, तो यहाँ पर, guys, wake lock blocker, alarm blocker, suspend actions, और guys, काफी other option मिल जाते है, extra options में, guys, gaming mode मिल जाते है, तो, यह शांदर feature है, guys, हम इसको vibrate पर set कर देंगे, और इसको कर देंगे, disable, तो यह best setting रहती है, हमारे gaming mode की, तो guys, यह जो हमारे icon behind the edges जा रहे है उसको हम ऐसे fix कर सकते हैं, किसमा इस rounded corner पर हम जाएंगे, और guys, यहाँ पर जो padding is, status bar key, इसको थोड़ी सी increase कर देंगे, ताकि हमारे icon जो squeeze in हो जाएं, और guys, अब हमारे icon जो fix हो चुग है, ठीक है, तो हमने totally fix कर लिया है, और हमारी जो room है, guys, वो बहुत शांदार है, इतना स इस battery life के बारे में, अगर आपको जानना है, तो आप description में जाकर check कर सकते हैं, मैंने वहाँ पर लिख रखाया है, और guys, अब हम बात कर लेते हैं, यहाँ पर fingerprint sensor की, की वहाँ यहाँ पर कैसा गाम कर रहा है, यहाँ पर fingerprint apply कर रहा हूँ, मेरे left hand का, तो guys, apply जो है, वो अच्छे किया और गैस यह दिखिए अनलॉक हो गया तो गैस fingerprint sensor बहुत अच्छे से काम कर रहा है no issues गैस अब हम installation दिख लेते कि इस रोम को कैसे करना इंस्टॉल तो गैस यह रोम इस्टॉल करने के लिए हमें चाहिए होगी orange fox recovery इसको आप इसका link मैंने description में दे दिया है तो वहां से आप download करके इसको flash कर लीजिए और reboot कर लेजिए हमारी orange fox recovery में ठीक है guys तो guys यहां पर हमारी जो recovery reboot हो चुकी है guys यहां पर आप देख सकते हो हम orange fox recovery में आ चुक है तो guys अभी हमें क्या कर लेना है हमारे जो पूरा data है guys उसका पहले backup कर लेना अकर आपने data का backup नहीं किया तो backup कर लो उसके बाद guys हम जाएंगे wipe में और यहां पर सब कुछ कर देंगे wipe download cache cache system vendor data यहां पर हम कर देंगे सब कुछ wipe ठीक है तो guys wipe करने के बाद थोड़ा सा wait करेंगे wipe होने के लिए तो guys wipe होने वाला है okay guys यहां पर wipe हो चुक है हमारा सब कुछ हमने wipe कर दिया है उसके बाद guys हमें क्या कर लेना guys हमको install कर लेना है हमारी room ठीक है तो guys यह देखिए हमारी room जो फ्लैश हो चुई है अब हम wipe cache पर क्लिक करेंगे बार और swipe कर देंगे और guys इसके बाद आपको Google Apps install कर लेना है guys और उसके बाद हमको Magisk भी install कर लेना है ठीक है तो अब क्या करें Google Apps पर Magisk दोने install करने के बाद phone को कर लें reboot तो यहाँ पर मैंने Google Apps और Magisk इंस्टॉल नहीं किया क्योंकि मैंने पर Google Apps था नहीं अभी इसलिए इसलिए मैंने install नहीं किया आपको कर लेना है Nano G Apps इंस्टॉल और Magisk भी अगर आप चाहो अपने phone कर रूट करना तो और इसके बाद आप reboot कर सकते हो यह देखिए इसका boot animation कुछ ऐसा आपको देखने को मिलेगा तो अगर आपको मेरी वीडियो प्रसंद आए तो फ्लीज वीडियो को कर दो like जो भी आपको पूछने को comments में पूछ सकते हो अगर अपने अभी तक मेरे चैनल को subscribe नहीं किया तो अभी क्या भी subscribe कर दो और wait करो मेरे निव वीडियो का Realme 3 Pro और Redmi Note 8 के लिए जो आने वाली है तो thank you guys